नमस्कार दोस्तों, क्लास एट महाराष्टा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्टर नमबर 11 स्टेटिस्टिक्स परसेंटेज बार ग्राफ यह पॉइंट अभी शुरू है प्राक्टिस एट 11.3 के दो क्वेशन्स इससे पहले के जो वीडियोस हैं उनमें हो चुके हैं तरड क्वेशन अभी हमें इस वीडियो में सॉल करना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेर करें और बिल आकान प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएं और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें अब देखें क्वेशन नमबर 3 क्या है अब ही जो डेटा क्लेट किया है, वो क्या है देखें स्कूल के नेम्स यहाँ पर दिये गए है स्कूल, फरस्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ मतलब नमबर से हैं स्कूल के लिए inclination towards science stream, 10th class के students है 10th class के बाद 11th और 12th में हमें या तो science, commerce या फिर arts इन तीनों में से एक stream चूज करने होती है तो जो भी 10th के students हैं उनका inclination, inclination मतलब इसका meaning होता है जुकाओ, मतलब यहाँ पर meaning होगा कि inclination towards science stream इसका मतलब science stream की तरब जुकाओ कितने students का है इसका मतलब कितने students science stream लेने वाले हैं 11th के लिए 10th के बाद अब दिखे फर्स्ट स्कूल में science को जाने वाले students 90 दिख रहे हैं और inclination towards commerce 60 students हैं second स्कूल में science stream को जाने वाले 60 और commerce को 20 इसे ही यहाँ पर 25, 25, 16 और 24 तो हमें percentage बार ग्राफ फाइंड करनी है तो इसलिए हमें percentage चाहिए science stream का भी और commerce stream के students का भी तो जो science को जाने वाले हैं उनका percentage हमें अगर फाइंड करना है तो percentage आप inclination towards science science को science की तरफ जिनका inclination है जुकाव है उनका percentage हमें फाइंड करना है तो दिखे टोटल स्टूडन फर्स्ट स्कूल में total students है 90 plus 50 sorry 60 150 उनमें से science stream को जाने वाले है 90 students तो numerator में हमें लिके आए 90 multiplied by 100 100 से multiply करो अब 150 और 100 इन दोनों को 50 से divide होगा 53 जा 52 जा फिर 3 से 90 को divide करिए 3 जा 3 3 3 9 3 0 0 30 into 2 60 percent students first school में से ऐसे हैं जिनको science stream को जाना है अब second school में देखे 60 plus 20 total students है 80 उनमें से 60 students को science stream में जाना है तो 60 into 100 अब यह calculation करने के लिए यहां का एक जिरो यहां का एक जिरो cancel करना है 8 और 10 को तो से डिएड होगा तो 24 जा 25 जा 4 से 60 को डिएड होगा होगा लिए 4 जा 4 4 जा 4 45 जा 20 15 into 5 75 तो स्कूल से से कड्स कूल हैं से कंड्स को से स्टूड़ंट्स ऐसे हैं जो science को जाना चाहते हैं अब देखें कॉमर्स स्टमों स्ट्रीम के जो स्टूडेंस है वो स्टूडेंस में स्टूडेंस को जाने वाले 40 स्टूडेंस होगी क्योंकि 60-40 100 कौु जी स्टूडेंस अब देखे 25 प्लिस 25 टूटल स्टूडन्स हैं 50 उन में से साइंस को जाने वाले 25 मल्टिप्लार बांडेड तो 25 अंजा 25 25 तूजा 50 तूजा 2 तूजा 50 तूजा 50 परसेंट स्टूडन्स ऐसे हैं जो साइंस ट्रिम को जाना चाहते हैं अब देखे 16 और 24 इनके अगर हम एडिशन करते हैं तो यहां पर 40 मिल जाएगा तो 40 में से 16 स्टूडन्स को साइंस लेना है तो 16 निम्रेटर में लिखना है डिनाम्टर में टोटल 140 पर मल्टिप्लाइ करना है तो यहां का एक 0 यहां का एक 0 जेरो कैंसल होगा 4 इन्जा 4 4 4 इन्टो 10 40 परसेंट स्टूडन्स ऐसे हैं जिनको साइंस टियम लेनी है मतलब फूर्थ जो स्कूल है उसमें से अब ये जो information है इस information का यूज करके हमें percentage बार ग्राप डॉख करना है तो percentage बार ग्राप के लिए बार ग्राप पर क्या क्या डॉख करना है आप जो चिज़े हैं पहले हमएं डॉट करना है वो मैंने यहां पर डॉट करने है सबसे पहले है पिры नहीं या करेना है तर यहां पर एक Y-axis लेना है तो लेप सार्ड में हमें Y-axis लेना है और Y-axis पे हालकि यहां पे percentage है तो हर bar graph की जोạnh है वो 100 डेने वाली है तो इसलिए हमें 100 तक Y-axis क्या हीट लेनी है मतलब जहां पर हमने यहां X-axis लिया है उसके उपर 10 lines होने चाहिए ऐसा हमें बार crop जो है वो बनाना है percentage of students तो यहां पर जो heading लिखे हैं मैंने percentage of students Y-axis पर लिखना है फिर जो X-axis है X-axis पर हमें यहां पर schools लेने हैं तो यहां पर first school, second school, third school और fourth school चार schools हैं तो चारों school के यहां पर names लिखने हैं फिर हमें जो sharing करनी है उसे हिसाब से देखे अभी हमें sharing करनी है अभी जो sharing करनी है वो science के लिए करनी है और जो खुला चोड़ देना part है मतलब जिसको sharing नहीं करनी है वो है commerce stream के students के लिए अब scale on Y-axis 1 cm is equal to 10% students Y-axis पे हर 1 cm में हमने 10% students का scale जो है वो measurement लिया है तो 100 तक हमें हर बार की height लेनी है first, second, third, fourth 4 school की जो height होगी वो 100% होगी percentage बार ग्राप में तो चलिए हम percentage किस school का कितना है वो अब देख लेते हैं first school में जो science stream को जाने अले बच्चे है उनका percentage है 60% तो यहाँ पे first school जो होगा उसकी जो height होगी first school के students की 60% तक height होगी उनकी जो science stream को जाने वाले हैं तो 60 यहाँ तक है तो यहाँ पे हम shedding कर लेते हैं science के लिए हमने यहाँ पे shedding मतलब shedding किये तो science के लिए shedding होगी तो next जो school है second school 75% students ऐसे हैं जनको science को जाना है तो second school के लिए देखे 75% कहाँ पे आएगा जो 70 है और 80 है इन दोनों में से fifth line जो होगी part अब देखे 70 और 80 में 10 का difference है और इन में 10 lines है तो एक line एक unit के लिए होगी तो एक percentage एक centimeter यहाँ का होगा मतलब अंदर का एक line जो है एक part एक percentage जिनोट करेगा तो 71, 72, 75 तक मतलब यहाँ पे fifth line है तो fifth line यहाँ पे थोड़ी dark होती है तो यहाँ तक हमें 75% लेना है और यहाँ तक shedding करनी है क्योंकि shedding के लिए हमने science stream के बच्चों का यहाँ पे बार लिया है जिसको हम shedding करेंगे तो shedding part जो है वो science stream के बच्चों का बार होगा अब देखें भी third school में 50% students ऐसे हैं जनको science stream को जाना है तो third school यहाँ पे है third school की जो highlight होगी वो 50% तक हमें यहाँ पे 50 है तो 50% तक जो highlight होगी वो science stream के लिए होगी और जिसे हमें shedding करना है तो यहाँ पे यह shedding का part जो है वो हुआ science stream के बच्चों का अभी फूर्थ स्कूल में 40% स्टूडन्स साइंस को जाना चाहते हैं तो फूर्थ जो स्कूल है उसका यहां पर 40% हाइट लेनी है तो 40% तक जो हाइट होगी वो साइंस स्ट्रीम के बच्चों के लिए होगी तो यहां पर 40% साइंस और डिमेनंग जो 60% है वो कॉमर्स होगा क्योंकि यहांपर दो स्ट्रीम दिये गए है अब यहां पर 50% साइंस 50% यहांपर के फर्संट साइंस 25% डिमेनिंग यहां पर जो दिखिए 75% यहां तक हमने ले लिया तो remaining 25% रहेगा और यहां हमने 60% तक लिया है तो remaining 40% रहेगा तो आपने आप जो यहां का percentage है वो अपने आप आप आज जाएगा remaining students का और वो commerce का है तो हमें यहां पर school लेनी है percentage of students और इस तरीके से हमें graph draw करना है और एक बार आप नीचे से उपर तक पूरा जो बार graph है वो कैसे हमने draw किया है वो आप देख सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों वीडियो वाच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद